YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
हिमाचल कांग्रेस को रजनी पाटिल के रूप में नया प्रभारी मिलने के बाद अब प्रदेश कांग्रेस को नया अध्यक्ष भी जल्द मिल सकता है। कांग्रेस हाईकमान से जुड़े उच्च स्तरीय सूत्रों के मुताबिक अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव के तहत प्रदेश में संगठन को चुस्त दुरुस्त करने के लिए इसकी पूरी तैयारी हाईकमान की ओर से कर ली गई है। पार्टी की नई प्रभारी ने अपने हिमाचल दौरे के दौरान पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं से जो फीडबैक जुटाई है, उसी फीडबैक के आधार पर आलाकमान प्रदेश में संगठन में बदलाव की पटकथा को अंतिम रूप देने में जुट गए हैं। सूत्रों के मुताबिक पार्टी हाईकमान प्रदेश में पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह और पार्टी अध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू के बीच लगातार जारी शीत युद्ध को अब विराम देने के मूड में है। पार्टी हाईकमान को प्रदेश से जो फीडबैक दी गई है, उसमें साफ बताया गया है कि सरकार और संगठन की दूरियों के चलते प्रदेश में वीरभद्र सरकार का मिशन रिपीट साकार नहीं हो पाया और कांग्रेस को विपक्ष में बैठना पड़ा, जिसके चलते अब कांग्रेस हाईकमान की ओर से बड़े परिवर्तन करने की तैयारियां की जा रही हैं। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता बलदेव तोमर ने आज नाहन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रदेश को पर्यटन के क्षेत्र में आगे बढ़ने का काम किया जा रहा है और उन्होंने कहा कि सीएम जयराम ठाकुर प्रदेश को हर क्षेत्र में आगे ले जाने का काम कर रहे हैं। साथ ही पेयजल और सिंचाई जैसी योजनाओं के विकास के लिए काम किया जा रहा है और जल्द ही इस समस्या से भी जनता को छुटकारा मिल जाएगा। इसके अलावा बलदेव तोमर ने कहा कि कांग्रेस को प्रदेश के विकास हजम नहीं हो रही है और इसलिए वो गलत बयानबाजी जनता को भड़काने का काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर कांग्रेस को आड़े हाथों लिया हुआ है और कांग्रेस को ये कहा है कि कांग्रेस विकास को हजम नहीं कर रही है। तो यहाँ पर तोमर का कांग्रेस को करारा जवाब मिला है और यहाँ पर कांग्रेस की ओर से सीएम जयराम ठाकुर को नाटी वाला सीएम कहा गया था और इसी के ऊपर पलटवार किया गया है कि नाटी हमारी संस्कृति है।